तो गाइस इदे के फाइनली हमारे नाश्टा तयार है और यह मेरा छोटू मोटू जो गोद में बिठा वाई इससे भी मैं नाश्टा करा रही हूं यह भी कच्छी जर्दी खाना पसंद करते हैं और एक चुन्नू मुन्नू मेरा यह रहा आज इसने टाइगर वाली शर्ट प और ज्यादा टाइम भी नहीं लगता है थोटी बहुत अच्छी बनती है अशी दूंद रखा हुए अब मैं से रखूंगी शाम की जाए के लिए और साथ सफाई भी बहुत ज़रूरी है सफाई भी करनी चाहिए किचन की यह थोड़े से नाश्टे के बरतन रखे में यह ध देखें हम बस नमाज पढ़ेंगे यह मेरी देवरानी नमाज पढ़ेंगे अब मैं नमाज पढ़ूंगी और खाना गरम हो रहा है किचन में बस हमारी रूटीन है सुबह नाश्टा बच्चों को बेजना लड़कों को मतलब जैन्स को डूटी उटी पे भीजना फिर अपन सौधा लेकर आती हैं तो वो जूस पीती है मुसमी का और हमने हाथ से निकाला मशीन से नहीं निकाला जबके हमारे पास हर तरह कि अल्ला का शुकर मशीन है जूस वगरा की तो जल्दी और फ्रेश निकल जाता है और कोईस में मिलावट नहीं होती खाली जूसें पीया है अब मेरी देवरानी नमाज पढ़ रही है अब मैं नमाज पढ़ूंगे और पिचन में खाना गरम हो रहा है बस हमारी यही रूटीन है और बच्चे टूशन गए उनका ना दूपेर का टायमे टूशन का वो आ जाएंगे तीन बजे तक आते हैं बच्चे तो यह देखें अब अब अपनी सास को खाना दिया है यह उनके फिश फ्राइए और यालू इसका साला ने और यह उनके लिए चावल बॉयल किया थे यह देखें यह हम खाने दस्तर खान लगाया है और यह देखें छोटा मुन्नू नाते सुन लगाया है जब तक इसके आगे मुबाइल नहीं लगाएंगे खाना नहीं खाता वह इस शरारती है यह मुबाइल की इसको बहुत आ जाता है यह देखें अभी डिसाइड नहीं हुआ कि हजबन कहां लेकर जा रहे हैं और तो इसलिए शाम हो रहे हैं अगर फिर नमाज पढ़ेंगे मेरी सिस्टर और मेरा ब्रादर हैं भाई तो नहीं मेरा खाला का बेटा ही है चोटा है मुझसे तो वह हम लोगा भी जाएंगे फिर आपको परिट्स क्या करना है यह देखें शाम का टायम और परिट्स अपने अपने मटकी में मटकी में तो खेर नहीं गया अभी बाहर बेटे में और यह भी चारा हमारा तोते का बच्चा जिसकी एक टांग तोड गई थी मीठू मीठू इनकी वाइस बहुत अच्छी लगती अब इनकी बच्छे लेक बंद खाया लगते हैं और अब हमारे बच्चे भी देने वाले हैं फिर आपको दिखांगाँ इनके चुटे बच्छे यह देखें ऑब इसका है हॉआ है क्या हुआ इसके डिए तो बहुत ही गुसे से देखरें क्या हुआ हुआ है मीठू मीठू क हम रक्षे में बेढे हुए हुई है और यह देखे अभी हम आपको पिर जगापर पहुंच कर भटाते हैं जे हम क्या खाएंगे और हम कुण सी जगाप रहें यहाँ के काने कैसे हैं सटर्डे को हम अकसर भाहर खाना खाते हैं घर पर नहीं खाते हैं अगर घर भी खाते हैं तो बाहर से मंगवाते हैं महीने में या 15-20 दिन में एक दाफन तो इनसान को बाहर का था लेना चाहिए गैदरिंग कर लेनी चाहिए आउटिंग अच्छी होती लिए तो मिलते हैं आपके पृट क्हाने कहता है आपको लेखे अपने करा है आपके अपूर को पतने चाहिए जैक्ट बढ़ बहुत शादी हो रही हैं आप लोगा आइए तो जैकेट बें कर आए तो गाइस यह देखे हैं हम आ चुके हैं और जैसा क्या आप देख सकते हैं गाइस अब हमारे पास गाड़ी तो है नहीं हम रक्षे में हैं आप से क्या चुपाना मुझे शो आफ करने की आदत तो है नहीं जो रियाल है तो मैं आपको वही सच बता रही हूं वैसे तो मेरे स्वेंट की बाइक है लेकिन अभी सिस्टर और कजन भी साथ में थे तो इस यह रख्षियों में आना पड़ा और जूड बोलके क्या फाइदा यह जो है वह सच है यही है अब मुझे बहुत फाहिश है क्यों आजारी ना ओपूब कर आपको पता है बच्चों की तो चोटी चोटी कोईशें होती है तो देखें यह बीजाम है यह ट्रैक्टर कड़ें है और यह रस्ते में ट्रैक्टर आजे ना तो मुझे तो बहुट देल लगता है ना गाड़ी गुजर सकती है ना कुछ यह देखे और ट्रैक्टर अकसर होता है ट्रैक्टर के पीछे या बसों के पीछे खेल लिखावा होता है तो मैं याद कर लेती है आज आज अज़िक हम लोग बस पहुंचने वाले हैं अज़ियों के दिन हैं वैसा ट्रैफिक जाम नहीं होनी चाहिए लेकिन यह टाइम ऐसा होता है राते बहुत जल्दी हो जाती है मोस्टली लोग जो रात को निकलते हैं पाना वगरत पाने और तेर से भी निकलते हैं कुछ लोग तो यह देखें वीवर्स हमने गोई वप्टे के इस प्लेट मंगवाई हैं यह बेल पूरी है बहुत जबर्दस और यह यम्मी और यह लाहुरी चार्ट है मैं सौरी बरगर अमका चुके हम आपको दिखाया रहे हैं और यह देखें चुटे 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 प्यारी प्यारी बिली के बच्चे इंतजार करें कि हमें कुछ खाने के लिए मिल जाएगा तो वीवर्ट अभी आपको मैं यह खा के लिखाती हूं कैसी है कैसी नहीं है क्योंकि फीका है मिर्ची तेज नहीं है